नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। सावन में चुपचाप घर में यहाँ छुपा दें दो लौंग, फिर देखें चमत्कार। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा चमत्कारिक और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं जो आपके जीवन की हर कठिनाई और परेशानी को दूर कर देगा। दोस्तों, हम ये जो उपाय बताने जा रहे हैं ये दो लौंग का उपाय है। ये आप अपने घर में चुपचाप रख दें यहाँ, उसके बाद इतना पैसा बरसेगा कि आप संभाल नहीं पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये टोटका है आपके घर में पैसे की आमदनी को बढ़ाने का। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसमें सावन का महीना लगा हुआ है, महादेव का महीना लगा हुआ है। सावन का महीना महादेव को सबसे प्रिय है और अगर आप सावन के इस पवित्र महीने में दो लौंग को चुपचाप यहाँ छुपा के रख देते हैं तो माता लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, वैसे तो हम सभी पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि बिना मेहनत किए, बिना परिश्रम किए ही उन्हें बहुत सारा पैसा मिल जाए, सफलता मिल जाए। लेकिन दोस्तों, ये तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि जहां आप जो कर्म करेंगे वही आपको फल मिलेगा। लेकिन कई बार ऐसा भी देखने में आया है कि बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा कर्म करते हैं, लेकिन फिर भी उनको उनके हिसाब से फल नहीं मिल पाता। तो हमारा ये टोटका उन्हीं लोगों के लिए है जो लोग बेहिसाब मेहनत करते हैं लेकिन उसका फल उन्हें नहीं मिलता। आइए जानते हैं कि सावन में लौंग को घर में किस जगह पर रखने से आपके घर में पैसे की आय बढ़ने लग जाएगी, माँ लक्ष्मी कृपा बढ़ेगी, साथ ही महादेव भी प्रसन्न हो जाएंगे। आपको चाहिए सिर्फ दो लौंग। जी हाँ दोस्तों, याद रखेगा, टोटका करते समय मन में विश्वास होना चाहिए। ये टोटका आपके लिए ज़रूर फलदायक हो, साबित होगा। वो कहते हैं ना दोस्तों कि जहाँ विश्वास होता है पत्थर में भी पानी निकल आता है। तो इस टोटके को पूरे विश्वास के साथ कीजिएगा। आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस टोटके के बारे में किसी को बताना नहीं है। जैसे कि अगर आप घर में हैं और आपके साथ आपकी पत्नी है, या फिर अगर पत्नी इस उपाय को कर रही है तो अपने पति को भी इस बारे में नहीं बताना है। दोस्तों, आपको करना है सबसे पहले दो साबुत लौंग ले लीजिए, एक लाल कपड़ा ले लीजिए। अगर लाल कपड़ा नहीं है तो लाल धागा भी आप ले लीजिए। लाल धागा या कपड़े में आप साबुत लौंग को बांध दीजिए। ध्यान रखिए, इसमें आपको महालक्ष्मी जी का स्मरण करना है। माता लक्ष्मी जी को मन में आप उनका नाम लेते रहना है, ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः। और एक दीपक जला लें, एक दीपक माता लक्ष्मी के पास जला लें और इस लाल कपड़े में, लाल धागे में लौंग को बांधकर आप उस दीपक से तीन बार या ग्यारह बार आप घुमा लें।
और माता लक्ष्मी जी का रूप मानकर आप इस लौंग को अपनी तिजोरी में रख दें, अलमारी पे रख दें, जहां कीमती वस्त्र रखते हैं, धन रखते हैं, सोने चांदी रखते हैं, वहां पर रख दें। जी हाँ दोस्तों, यानी आपको माता लक्ष्मी के पास एक घी का दीपक जलाना है और आप अगरबत्ती भी जला लीजिए। इसके बाद इस लौंग को आप लाल कपड़े में या फिर लाल धागे में लपेट कर आप अपने तिजोरी में रख दें। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपकी जो आय है, आय से संबंधित समस्याएं हैं, यानी कि पैसों की संबंधित जित-, जितने भी समस्या है वो दूर होने लग जाएगी। आपके पास पैसा आने लग जाएगा। दोस्तों, इस उपाय को आप सच्ची श्रद्धा के साथ मन में विश्वास रखकर जरूर कीजिएगा और फिर देखिए आपके पास किस तरीके से पैसे के आगमन होने लग जाएगा। क्योंकि दोस्तों, इसमें सावन का पवित्र महीना चल रहा है। सावन के महीने में ये दो लौंग अगर चुपचाप आप यहाँ छुपा के रख देते हैं तो माता लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। माँ लक्ष्मी कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी। अगर आप भी पैसों की तंगी से जूझ रहे हैं तो इस उपाय को एक बार जरूर करके देखें। दोस्तों, अगर आपको यह खास जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के बीच, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। जय माँ लक्ष्मी, जय भोलेनाथ।